नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। बच्चों, हम लोग कर रहे थे NCRT Shemushi class ninth, उसका फर्स्ट चैप्टर हम लोग पढ़ चुके थे। आज हम लोग पढ़ेंगे सेकंड चैप्टर स्वर्ण काकः। ठीक है, ये द्वितीय पाठ है स्वर्ण काकः, सोने का कौवा। तो इसमें जितने भी ग्रामर आएंगे, जितने भी व्याकरण आपके बनेंगे, उससे संबंधित प्रश्न बन सकते हैं, वो उन सब के बारे में हम लोग चर्चा करते हुए चलेंगे। तो अपनी कॉपी और पेन उठा के बैठ जाइए और जो जो वर्ड्स आपको टफ लगे उस पे उसको आप जो है तुरंत अपनी बुक पे ही लिखते हुए चलिए, ताकि जब दोबारा आप अध्ययन करिए तो आप उसको लिखा हुआ मिलेगा तो आप उसको अच्छे से समझ सकेंगे। ठीक है, पेंसिल उठाइए और पेंसिल से लिखना शुरू कर दीजिए। चलिए, प्रस्तुतो अयं पाठः श्री पद्मशास्त्रिणा विरचितं विश्वकथाशतकम् इति कथासंग्रहात् गृहीतो अस्ति। प्रस्तुतोऽयं, सबसे पहले देखिए प्रस्तुतोऽयं में कौन सी संधि हुई है, ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि प्रस्तुतोऽयं में ये जो संधि हुई है वो कौन सी संधि है, पूर्व रूप संधि है। ठीक है, और ये पूर्व रूप संधि कैसे है, हम आपको बता चुके हैं कि पहले जब भी ये अवग्रह आएगा, ठीक है, तो आप झट से समझ जाइए कि वहाँ पे कौन सी संधि हो गई है, पूर्व रूप संधि हो गई है। लगभग, ठीक है, लगभग ट्रिक को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए चला करिए, जब आप पढ़ते जाएंगे ना तो आपको समझने में आसानी होगी। पूर्व संधि में जब भी ये अवग्रह आ जाए या फिर ये अवग्रह का चिन्ह दिखे तो आप समझ जाइए कि पूर्व रूप संधि है। तो इसमें क्या क्या होता है कि जब भी ओ के बाद अ आए, ओ के बाद क्या आ जाए, अ आ जाए, तो ये तो ओ तो वैसे ही लिखा रहेगा, ठीक है, ओ तो वैसे ही रहेगा, लेकिन अ किसमें बदल जाएगा, अवग्रह में बदल जाता है। तो इसी वजह से यहाँ पे पूर्व रूप संधि होती है। और इसको समझ जाइए कि ये पूर्व रूप संधि, पूर्व संधि का सूत्र क्या होता है, पूर्व संधि का सूत्र होता है एंग पदांतादति, एंग पदांतादति। तो इसको भी याद करिए, सूत्र भी याद करिए, एंग पदांतादति। तो यहाँ पे कौन सी संधि हो गई है, पूर्व रूप संधि हो गई है। प्रस्तुत अयम, प्रस्तुत यह पाठ श्री पद्मशास्त्रिणा, पद्मशास्त्री पद्मशास्त्रिणा पद्मशास्त्री द्वारा विरचित, पद्मशास्त्री द्वारा विरचित, इसमें तृतीय विभक्ति हुई है, पद्मशास्त्री द्वारा विरचित विश्वकथा शतकम, विश्वकथा शतकम इति ऐसे कथा संग्रहात। इसमें कौन सी विभक्ति, कौन सा वचन आया है, ग्रहात। तो इसमें कौन सी विभक्ति है बच्चों, आत आया ना, अंत में उच्चारण क्या आ रहा है, आत का आ रहा है। अंत में कैसा उच्चारण आ रहा है, अंत में उच्चारण आ रहा है आपके आत।
तो जब भी ऐसा उच्चारण आए तो आप क्या समझेंगे? आप समझेंगे कि यहाँ पे पंचमी विभक्ति हो गई है। पंचमी विभक्ति एक वचन अपादान कारक और चिन्ह क्या लगता है? से। लेकिन कैसे से? अलग होने के अर्थ में से होता है, ठीक है, अलग होने के अर्थ में। तो यहाँ पे पंचमी विभक्ति हुई है। कथा संग्रह से गृहीतो अस्ति, यहाँ भी पूर्व रूप संधि आ गई है, लिया गया है। गृहीत मतलब लेना, लिया गया है। अत्र यहाँ विविध राष्ट्रेषु, ये देखिए शु आया, शु रामे रामयो रामेषु, अर्थात यहाँ पे जब भी आपको ऐसे शु मिलेगा तो आप समझ जाइए कि वो पुल्लिंग है और कौन सा पुल्लिंग या नपुंसकलिंग हो सकता है। ठीक, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग के जो रूप होते हैं ना वो लगभग एक से होते हैं। तो विविध राष्ट्रेषु, तो ये इसमें कौन सी विभक्ति वचन हो जाएगी? सप्तमी विभक्ति बहुवचन और आ, आपका कौन सा कारक है ये? ये आपका अधिकरण कारक। अधिकरण कारक चिन्ह क्या लगता है? में पर का। तो विविध राष्ट्रों में व्याप्तानाम शतम, व्याप्त शतम सौ, लोककथानाम, लोककथा कथानाम व्याप्तानाम, इसमें क्या हो रहा है? षष्ठी बहुवचन, रामाणाम, ठीक, तो क्या हो जाएगा? षष्ठी बहुवचन। सौ लोक कथाओं का वर्णन विद्यते, विद्यमान है। ऐसा कथा, यह कथा वर्म यानी म्यांमार, या वर्म या वर्मा, या तो छूट गया होगा, इसको वर्मा कर दीजिए, वर्म यानी कि क्या कह रही है? म्यांमार। आज क्या बोलते हैं इसको? आजकल इसको वर्तमान में इसको म्यांमार बोलते हैं। तो म्यांमार की कैपिटल क्या होती है बच्चों? म्यांमार की कैपिटल होती है नैपेद्या, ठीक। तो नैपेद्या देशस्य श्रेष्ठा लोककथा अस्ति। यह कथा म्यांमार देश के, इसमें कौन सी विभक्ति वचन है? तो देशस्य क्या आ गया अंत में? आधा स और य, तो समझ जाइए आप कि यहाँ पे कौन सी विभक्ति है? षष्ठी विभक्ति एक वचन और षष्ठी विभक्ति एक वचन, कारक आपका क्या है? संबंध कारक, ठीक। चिन्ह क्या लगता है? का की के का चिन्ह लगता है। तो देश के श्रेष्ठा श्रेष्ठ लोक कथा अस्ति, लोक कथा है, देश की श्रेष्ठ लोक कथा है। यह कथा वर्मा के दे, वर्मा देश की श्रेष्ठ लोक कथा है। अस्याम कथायाम लोभस्य दुष्परिणामः, इस कथा कस्या कथायाम, इस इस कथा कथा इस कथा में लोभ का दुष्परिणाम, इस कथायाम, इस कथा में हम्म सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया। इस कथा में लोभ का दुष्परिणाम और तथा च और त्यागस्य, त्याग का सुपरिणाम, अच्छा परिणाम। स्वर्ण पक्ष काक माध्यमेन, स्वर्ण पक्ष काक माध्यमेन। अब अंत में क्या आ गया? एन। क्या आ गया? एन। एन जब आ जाए तो क्या हो जाएगा? आपकी तृतीया विभक्ति एक वचन, तृतीया विभक्ति एक वचन, और कारक कौन सा है? करण कारक। चिन्ह क्या लगता है? से या द्वारा। ठीक, तो स्वर्ण पक्ष के माध्यम से वर्णितो अस्ति, वर्णित है, पूर्व रूप संधि। ठीक है, अब देखिए, अब शुरू हो रही है आपकी कहानी। पूरा, पूरा मीन्स प्राचीन, प्राचीन समय में कस्मिंश्चिद, किसी प्राचीन समय में किसी ग्रामे, गांव में, एका एक निर्धना वृद्धा। अब ये निर्धना वृद्धा है, निर्धन वृद्धा, निर्धन वृद्ध स्त्री न्यवसत रहती थी। तो इस पूरे वाक्य में क्रियापद क्या है? निवसत रहती थी। ठीक है, तो इसका कर्ता पद कौन क्या होगा? जो कार्य कर रहा है, जो रह रहा है, कौन रह रहा है? स्त्री रह रही है। तो इसकी कर्ता पद क्या हो गई? स्त्री हो गई। न्यवसत का कर्ता पद स्त्री है और इसका विश और स्त्री का विशेषण क्या है? वृद्धा स्त्री, वृद्ध स्त्री थी। ठीक है, वृद्ध स्त्री, निर्धन वृद्ध स्त्री, इसके दो विशेषण है, निर्धन वृद्ध स्त्री रहती थी। तस्या च एका दुहिता विनम्रा विनम्रा मनोहरा चासीत। तस्या च एका दुहिता, उसकी, च आया ना, और उसकी एक दुहिता, दुहिता मीन्स पुत्री, दुहिता मीन्स पुत्री, और उसकी एक पुत्री विनम्र और मनोहर, च लगा है ना, विनम्र और मनोहर थी। चासीत में कौन सी संधि हो गई है? दीर्घ संधि, च प्लस आसीत, तो च का अ बराबर आ, अ बराबर अ प्लस आ बराबर आ। ठीक है, दो सवर्ण है और दोनों का जब दीर्घ हो जाएगा तो क्या हो, कौन सी संधि हो जाएगी? दीर्घ संधि हो जाएगी। और दीर्घ संधि का सूत्र क्या होता है? अकः सवर्णे दीर्घ। चासीत थी, उसकी एक जो पुत्री थी वो बहुत ही विनम्र और मनोहर थी। एकदा, एक बार, माता, माता स्थल्यां तांडुलान निक्षिप्य पुत्रीमादिशत।
एक एक बार माता स्थल्याम, स्थल्याम मतलब होता है थाली में। देखिए ये क्या है, स्थल्याम, ये जो है आपका आ, ये आपकी कौन सी विभक्ति हो गई है, सप्तमी विभक्ति एक वचन है, ये स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग के रूप याद करना बच्चों शुरू कर दीजिए, ठीक है। आप पुल्लिंग और नपुंसकलिंग के रूप तो लगभग समान होते हैं, स्त्रीलिंग का रूप थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो स्थल्याम ये सप्तमी विभक्ति एक वचन है, तो इस थाली में तांडुलान चावल, तांडुलान चावलों को, ठीक है, द्वितीय बहुवचन का प्रयोग है इसमें, द्वितीय बहुवचन, चावलों को निक्षिप्य लेकर के, ठीक, निक्षिप्य लेकर के, ल्यप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है निक्षिप्त में, ठीक, निक्षिप्त में किसका प्रयोग हुआ है, ल्यप प्रत्यय, और ल्यप प्रत्यय वहाँ लगता है जहाँ पे उपसर्ग होता है। तो इसमें नी क्षि और ल्यप, नी क्षिप लप प्रत्यय का नी उपसर्ग हो गया, इस कारण से ल्यप प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। हमेशा ध्यान रखिए ल्यप प्रत्यय वहाँ पे लगता है जहाँ पे उपसर्ग होता है। तो चावलों को ले करके पुत्रीम, पुत्री को आदिशत आदेश दी, ठीक है, पुत्री को आदेश दी। क्या आदेश दी भाई? सूर्यातपे तांडुलान खगेभ्यो रक्ष। सूर्यातपे, सूर्यातपे यानी कि धूप से, सूर्यातपे मतलब धूप से, तांडुलान, सूर्यातपे, तपे है ना, ए आ गया, तो यहाँ पे कौन सी विभक्ति कौन सा वचन हो जाएगा, यहाँ पे तपे आपका हो जाएगा सप्तमी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। रामे रामयो रामेशु, सप्तमी विभक्ति एक वचन, और कारक क्या हो जाएगा, अधिकरण कारक, चिन्ह में पर का चिन्ह लगता है। तो धूप में तांडुलान द्वितीय बहुवचन का प्रयोग है, द्वितीय विभक्ति बहुवचन, ठीक है, द्वितीय विभक्ति बहुवचन कर्म कारक, और चिन्ह क्या लगता है, को का, चावलों को, खगेभ्यो रक्ष यानी कि पक्षियों से, खगेभ्यो मतलब पक्षियों से, हाँ पक्षियों से, तृतीय आपका ये हो गया पक्षियों से, तृतीय विभक्ति का प्रयोग है। रक्ष रक्षा करो, ठीक है, कह रहे हैं कि धूप, धूप में चाव, धूप में चावलों को पक्षियों से रक्षा करना, ठीक, यहाँ पे आपका लोट लकार का प्रयोग हुआ है, रक्ष क्या है, लोट लकार। किंचित कालान, कालाद अंतरम, किंचित कुछ, कालाद अंतरम, कालात अंतरम, ठीक है, ये द किसमें बदल गया है, कालात अंतरम, त द में बदल गया है, ठीक है, किसमें बदल गया है, कालात अंतरम।
त है ना, कालात प्लस अंतरम, ठीक। तो ये आपका झलाम जशवंती जो सूत्र हमने बताया था आपको, एक का तीन हो जाता है, ये प्रथम अक्षर आया है तो इसका जब भी आगे इसके आपका कोई स्वर आए या तो तृतीय या तो किसी भी वर्ग का तृतीय और चतुर्थ वर्ण आ जाए तो ये त अपने ही जो प्रथम वर्ण रहेगा वो अपने ही तृतीय वर्ण में बदल जाता है। ये हमेशा याद रखिएगा वो अपने किस में बदल जाता है, तृतीय वर्ण में बदल जाता है जशत्व संधि के द्वारा। ये जशत्व संधि है आपकी। तो जब भी कोई स्वर आए या तो तीसरा या चौथा वर्ण आए तो अपने तृतीय वर्ण में बदल जाएगा। तो तकार किस में बदल गया, दकार में बदल गया। तकार किस में बदल गया बच्चों, दकार में बदल गया। तो हो गया आपका कलादंतरम। एको विचित्र काकः, एक विचित्र कौवा समुड्य उड़ करके तस्या उसके समीपम समीप आगच्छत आ गया, उसके समीप आ गया। तो बच्चों ये क्लास आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और यदि अच्छी लगी तो उसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को जो है इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और अभी तक इसको आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ये वीडियो में हम बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, छोटे-छोटे करके डालूंगी ताकि आपको व्याकरण समझ में आ जाए, ठीक है। और तो मैं आपसे विदा लूँगी और मिलूँगी अगले वीडियो में इसके इसकी कहानी को और आगे बढ़ाते हुए, ठीक। और जितनी भी व्याकरण इसमें आए, जितने जहाँ भी आपका संधि और विभक्ति वचन पर आया है उसको आप एक बार फिर से देखिए और समझने की कोशिश करिएगा। और तब तक के लिए मैं आपसे विदा लूँगी और हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।